दोस्तों एक्सेल का xlookup formula इस वीडियो में मैंने डिटेल में एक्सप्लेन कर दिया है और सच में ना ये xlookup formula बहुत पावरफुल, बहुत यूजफुल और बहुत कमाल का है। अगर आप xlookup formula सीख लेते हो तो आपको lookup, VLOOKUP, smart VLOOKUP, reverse VLOOKUP, two way lookup, H lookup, index match, if error, ये सारे फॉर्मूले सीखने की और याद रखने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि xlookup अकेला इतना पावरफुल है, ये सब कुछ चुटकियों में कर सकता है। और इस फॉर्मूले का जो सिंटैक्स है ना वो बहुत आसान है और इसको समझना भी बहुत आसान है। दोस्तों आज की डेट में अगर मुझसे कोई पूछे एक्सेल में सबसे पावरफुल फॉर्मूला कौन सा है, तो मेरा जवाब होगा xlookup. और ये वीडियो देखने के बाद ना दोस्तों आप सभी का जवाब भी xlookup ही होगा। ठीक है, तो ज़्यादा मैं डेमो यहाँ पे अभी आपको नहीं दिखाऊंगा, मैंने बहुत सारे एग्जांपल्स के साथ xlookup को डिटेल में एक्सप्लेन कर दिया है। पूरा ट्यूटोरियल है xlookup का, जीरो से एडवांस। ठीक है ना, बहुत सारी कंडीशंस होती हैं जहाँ पे vlookup काम नहीं करता, एच लुकअप काम नहीं करता, इंडेक्स मैच काम नहीं करता, वहां पे काम करता है xlookup. ठीक है, X lookup top bottom left right कहीं भी जा सकता है। और अगर अपने डाटा में, अपनी टेबल में कोई नया रो आप ऐड करते हो या कोई रो डिलीट कर देते हो, कोई कॉलम डिलीट कर देते हो, तो उस केस में vlookup एच लुकअप काम करना बंद कर देते हैं। बट xlookup इतना स्मार्ट है ना, अपने डाटा में आप कोई कॉलम डिलीट करोगे, कोई रो डिलीट करोगे तो ये प्रॉपर वर्क करता ही रहेगा। ठीक है, और दूसरा अगर आप vlookup लगाते हो मल्टीपल लुकअप वैल्यूज़ के लिए तो आपको जुगाड़ करना पड़ता है, टेबल में पहले कॉलम के अंदर कॉलम्स को कॉन्कैटिनेट करके सेट करना पड़ता है, फिर लुकअप वैल्यू हम सेट करते हैं। बट xlookup के अंदर बहुत सारी लुकअप वैल्यूज हम एक साथ दे सकते हैं और xlookup से हम बहुत सारे कॉलम्स को आपस में जोड़ के भी दिखा सकते हैं। vlookup क्या करता है, एक दिए हुए कॉलम से ही वैल्यू उठा के आपको दिखाएगा, बट xlookup क्या करेगा, अगर आप इन दोनों कॉलम्स को जोड़ के दिखाना चाहते हो तो ये काम आसानी से xlookup कर सकता है। बहुत कुछ xlookup कर सकता है। ट्रेलर में मैं अभी आपको नहीं दिखाऊंगा दोस्तों, बहुत ज़्यादा वीडियो बड़ा हो जाएगा। डायरेक्ट आप मूवी देखिए, बहुत कमाल का फॉर्मूला है। वीडियो देखने के बाद ना आपका रिएक्शन कुछ ऐसा जरूर होगा, वाओ क्या फॉर्मूला था। ठीक है दोस्तों, तो मैं हूं दीपक, आपका दोस्त। Let's begin this topic. तो पहले दोस्तों यहाँ पे ना मैं एक vlookup formula लगा के आपको दिखाऊंगा, उसके बाद स्टेप बाय स्टेप सीरीज से हम xlookup formula सीखेंगे जीरो से एडवांस लेवल तक। ठीक है, तो यहाँ हमें सेल निकालनी है आइटम आईडी से। तो पहले हम सिंपल सा vlookup लगाते हैं एक बार, equal VLOOKUP bracket open. सबसे पहले इसमें हमें लुकअप वैल्यू देनी होती है, तो हमारी इस सेल में होगी लुकअप वैल्यू। हम आइटम आईडी से डाटा सर्च करना चाहते हैं।
कॉमा लगा दिया। अब इसमें हमें टेबल एरे देनी होगी, यहाँ पे हमें पूरी टेबल सेलेक्ट करनी होगी, बट एक बात का ध्यान रखना होगा, जिस कॉलम में हमारी लुकअप वैल्यू होगी वो हमारी टेबल में पहले नंबर पे होना चाहिए। ये कंडीशन है vlookup की, है ना। तो मैंने ये टेबल कर दी है सिलेक्ट, इस तरह से कॉमा लगा दिया। उसके बाद कॉलम नंबर देना होगा कि कौन से कॉलम में से वैल्यू आपको निकालनी है। तो हमें सेल चाहिए और सेल इस टेबल के अंदर फोर्थ कॉलम के अंदर है, तो मैंने यहाँ पे टाइप कर दिया फोर कॉमा एग्जैक्ट मैच यहाँ पे बताना पड़ेगा, तो एग्जैक्ट मैच के लिए जीरो हम यहाँ पे टाइप करेंगे, ब्रैकेट बंद करके एंटर प्रेस कर देंगे। तो ये तो था vlookup formula. अभी हमने सेल में कोई एंट्री नहीं की है, आइटम आईडी नहीं दी है, तो यहाँ पे एरर है। मैं अगर यहाँ पे कोई आईडी दे देता हूँ वन जीरो वन, एंटर प्रेस किया तो वन जीरो वन की सेल आप चेक कर लीजिए ट्वेंटी टू। इसने चेक किया वन जीरो वन कहाँ पे है, ये रहा, और सामने जाके फोर्थ कॉलम की वैल्यू हमें उठा के दे दी ट्वेंटी टू। आईडी चेंज करूंगा, मान लीजिए मैंने कोई ऐसी आईडी दे दी जो डाटा में है ही नहीं, तो यहाँ पे एन ए एरर आ गया। अब इसकी जगह कोई कस्टम मैसेज आप देना चाहते हो कि not found, not available या जो भी है, तो उसके लिए हमें यहाँ पे if error formula use करना होता है, बट xlookup में ऐसा कुछ नहीं है। तो ये एक बेसिक सा मैंने बताया vlookup काम कैसे करता है। अब यहाँ पे यही काम हम करेंगे xlookup formula से, ठीक है। Equal X lookup bracket open. अब इसमें छह पैरामीटर्स हैं, आप देखोगे काफ़ी लंबी लिस्ट है पैरामीटर्स की, बट यहाँ पे पहले तीन पैरामीटर ही कंपलसरी हैं। सबसे पहले यहाँ पे भी आपको लुकअप वैल्यू देनी होगी, तो मैंने इस सेल पे क्लिक कर दिया, ये है हमारी लुकअप वैल्यू, कॉमा। उसके बाद यहाँ पे कोई टेबल एरे सिलेक्ट नहीं करना, यहाँ पे केवल लुकअप एरे देना होता है, मतलब एक कॉलम सेलेक्ट करना है। आप जो लुकअप वैल्यू ढूंढना चाह रहे हो वो कौन से कॉलम में है, तो लुकअप एरे हमारा हो जाएगा ये वाला कॉलम, ठीक है ना। तो मैंने ये सिलेक्ट कर दिया आइटम आईडी, ठीक है। यहां से ये आइटम आईडी उठाएगा, जो भी आइटम आईडी होगी, और उसको इस कॉलम में ढूंढेगा कहां पे वो आईडी है, ठीक है। कॉमा लगाइए, उसके बाद यहाँ पे रिटर्न एरे देना होगा, कॉलम नंबर यहाँ पे नहीं लिखना है, यहाँ पे रिटर्न एरे सेलेक्ट करना है, ठीक है। अगर यहाँ पे xlookup को जो आईडी यहाँ लिखी होगी वो आईडी यहाँ पे xlookup को मिल जाए तो कौन से कॉलम से वैल्यू ये निकाले आपको दिखाई, तो रिटर्न एरे यहाँ पे हमें वो कॉलम सेलेक्ट करना है, हमें सेल दिखानी है तो सेल हम कर देंगे सिलेक्ट। ये है बेसिक xlookup. तीन पैरामीटर हमने यहाँ पे दे दिए हैं, लुकअप वैल्यू, उसके बाद लुकअप एरे, यहाँ पे ये लुकअप वैल्यू को ढूंढेगा, मिल जाएगी तो उसके सामने से जो हमने ये दिया है रिटर्न एरे उसकी वैल्यू उठा के हमें देगा। ब्रैकेट बंद करके एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पे भी एन ए एरर आ गया। एंट्री uh, हमें करनी होगी, मैंने यहाँ पे लिखा वन जीरो वन, तो ये प्रॉपर वर्क करेगा, कोई दिक्कत नहीं है। ये देखिए यहाँ पे xlookup प्रॉपर वर्क कर रहा है, ठीक है। वन जीरो फोर मैं लिखूंगा तो ये वन जीरो फोर का डाटा आपको दिखा रहा है। इसने इस लुकअप वैल्यू को पहले यहाँ पे चेक किया वन जीरो फोर कहाँ पे है, फिर आपने जो रिटर्न एरे दिया था उसमें जाके इसके सामने वाली वैल्यू आपको उठा के दे दी, ठीक है ना। तो ये हो गया बेसिक xlookup. अगर मान लीजिए आप आइटम नेम से सेल निकालना चाहते हो तो मैंने इन दोनों को कॉपी कर लिया और मैंने यहाँ पे पेस्ट कर दिया कंट्रोल we, ठीक है ना। आइटम नेम से सेल मुझे निकालनी है तो इस केस में हम क्या करेंगे, यहाँ पे मैं लगाता हूँ equal X lookup bracket open, lookup value क्या होगी, ये होगी, कॉमा, उसके बाद लुकअप एरे, आइटम नेम आपकी लुकअप वैल्यू है तो आपको आइटम नेम वाला कॉलम सेलेक्ट करना है। यहाँ पे यहाँ पे कोई टेबल आपको नहीं देनी, कोई कॉलम नंबर आपको टाइप नहीं करना, ठीक है ना। उसके बाद कॉमा लगा के उसके बाद रिटर्न एरे है तो xlookup यहाँ पे जो नेम होगा उसको यहाँ पे सर्च करेगा, मिल जाए तो कौन से कॉलम की वैल्यू आपको दिखानी है, ठीक है। तो मुझे यहाँ पे सेल निकालनी है तो सेल वाला कॉलम हम कर देंगे सिलेक्ट, बस ब्रैकेट बंद करेंगे, एंटर प्रेस कर देंगे तो यहाँ पे काम हो गया। अगर मैं कोई भी नेम यहाँ पे टाइप करता हूँ, मैंने नेम पेस्ट कर दिया तो यहाँ पे देखिए मॉनिटर आइटम नेम जो है उसकी सेल तेईस है, तो मॉनिटर यहाँ पे ये रहा और तेईस। आप यहाँ पे चेंज करोगे तो ये डाटा अपने आप चेंज होता रहेगा। अगर कोई ऐसा नाम दोगे जो है ही नहीं डाटा में तो यहाँ पे एन ए एरर आ जाएगा। तो ये बेसिक यूज तो समझ में आ गया होगा, ठीक है। अब यहाँ पे आप देखिए मैं यहाँ पे डबल क्लिक करता हूँ और यहाँ से ब्रैकेट को हटा देता हूँ। तो यहाँ पे ये अभी हमने तीन पैरामीटर यहाँ पे टाइप कर दिए, रिटर्न एरे, कॉमा मैं लगाऊंगा तो यहाँ पे अगला पैरामीटर है if not found, if not found कि अगर लुकअप वैल्यू डाटा में नहीं है तो ये एरर देता है, एन ए एरर, ठीक है। उस एरर को हटा के अगर कोई कस्टम मैसेज आप टाइप करना चाहते हो तो वो आप यहाँ पे लिख सकते हो। vlookup में ये कस्टम मैसेज दिखाने के लिए हम लगाते हैं if error formula अलग से, बट यहाँ पे इनबिल्ट है xlookup के अंदर ही, चौथा आर्गूमेंट, ठीक है। तो यहाँ पे डबल कोट्स के अंदर मान लीजिए मैंने लिख दिया not found, not found, तो अब क्या होगा, मैंने ब्रैकेट बंद कर दी, बाकी सारे पैरामीटर्स आगे मैच मोड है, सर्च मोड है, ये ऑप्शनल है, सारा डिटेल में हम सीखेंगे अभी जैसे जैसे इस वीडियो में आगे हम बढ़ेंगे। तो ऑप्शनल है, आप छोड़ दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। पहले तीन पैरामीटर कंपलसरी हैं। मैंने ब्रैकेट बंद करके एंटर प्रेस किया तो यहाँ पे देखिए अगर मैं कोई ऐसा नंबर लिखूंगा, ऐसी आईडी लिखूंगा जो डाटा में नहीं है, मैंने ट्रिपल वन टाइप कर दिया, एंटर प्रेस किया तो यहाँ पे not found का मैसेज आ गया। कोई भी अलग से फॉर्मूला लगाने की ज़रूरत हमें नहीं पड़ी, ठीक है दोस्तों। अब यहाँ पे आप देखिए मैं यहाँ पे आईडी लिखता हूँ वन जीरो वन और यहाँ पे टाइप करता हूँ वन जीरो वन, ठीक है। दोनों का रिजल्ट बिल्कुल सही आ रहा है, यहाँ पे ट्वेंटी टू, यहाँ पे ट्वेंटी टू, ठीक है ना। अब अगर मैं इस डेटा के अंदर किसी कॉलम को डिलीट कर दूं या कोई नया कॉलम ऐड कर दूं तो उस केस में vlookup काम करना बंद कर देगा, बट xlookup प्रॉपर काम करता रहेगा। देखिए मैंने यहाँ पे राइट क्लिक किया, इंसर्ट कॉलम कर दिया, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखिए मैंने एक कॉलम ऐड कर दिया, xlookup का जो रिजल्ट था वो बिल्कुल अभी भी सही है, आईडी चेंज करूंगा सही आएगा, बट यहाँ पे जो vlookup का रिजल्ट था वो गलत आ गया। ये डेट है, ये डेट है, क्योंकि यहाँ पे कॉलम नंबर तो फिक्स था ना, फोर कॉलम नंबर दिया है, तो अगर आप यहाँ पे नए कॉलम ऐड करोगे तो वो तो फोर्थ कॉलम से ही वैल्यू उठाएगा, चाहे उसमें कुछ भी हो, ठीक है ना। तो यहाँ पे हमें निकालनी तो सेल थी, बट यहाँ पे दिखाएगा डेट हमें, है ना। तो यहाँ पे आपका जो vlookup है वो काम नहीं करता है, ये एक एडवांटेज हो गई आपकी xlookup फॉर्मूले की। सेम अगर आप रो डिलीट करते हो तो उस केस में भी सेम फंडा होने वाला है, ठीक है ना। तो ये था बेसिक यूज xlookup का, इतना समझ में आ ही गया होगा आपको, ठीक है ना। आगे हम चलते हैं सी टू पे। अब यहाँ पे देखिए जो xlookup है ना वो left to right, right to left दोनों तरफ जा सकता है, ठीक है। मान लीजिए मुझे यहाँ पे डेट से आइटम नेम निकालना है, डेट यहाँ पे है, आइटम नेम यहाँ पे है। नॉर्मली इसके लिए हम इंडेक्स मैच यूज करते हैं, बट xlookup इतना सिंपल है कि इंडेक्स मैच को आप भूल जाओ। तो यहाँ पे मैं लगाता हूँ, मान लीजिए आइटम नेम निकालना है डेट से, equal XLOOKUP bracket open, lookup value हमारी डेट होगी, कॉमा, उसके बाद लुकअप एरे, यहाँ पे जो डेट आप लिखोगे वो कहाँ पे चेक करनी है, वो हमें यहाँ पे चेक करनी है, कॉमा, उसके बाद रिटर्न एरे, आपको निकालना क्या है। अब कॉलम चाहे इधर से हो या इधर से हो, तो मैं यहाँ से ले लेता हूँ, आइटम नेम निकालना है ना हमें, तो आइटम नेम वाला कॉलम मैं सिलेक्ट कर दिया और बस, बाकी आप देना चाहो तो ऑप्शनल है, ठीक है। इससे अगला आर्गुमेंट अगर नहीं मिलता है, if not found, तो वो आप यूज कर सकते हो, मैं नहीं कर रहा हूँ। ब्रैकेट बंद करके एंटर प्रेस करूंगा तो यहाँ पे आपको डेट लिखनी होगी एक एक दो हज़ार बीस। इस डेट को जो आइटम है वो क्या है, इस डेट का जो आइटम है आप देखिए माउस है, तो इसने डेट चेक की कहाँ पे है, एक एक दो हज़ार बीस ये रही, और लेफ्ट में गया है ना, और आपको निकाल के दिखा दिया आइटम नेम। समझ में आ गया। तो इस तरह से जो xlookup है वो लेफ्ट राइट कहीं भी जा सकता है। अब इससे अगला एग्जांपल आप देखिए, यहाँ पे क्या होगा, अगर आपको किस आइटम आईडी का पूरा डाटा निकालना है, पूरा डाटा निकालना है तो आपको vlookup लगाना होगा, तीन vlookup लगाने होंगे, उनमें कॉलम नंबर चेंज करने होंगे। डाटा अगर बहुत ज़्यादा है तो वहाँ पे आपको vlookup के अंदर कॉलम्स का फॉर्मूला यूज़ करना पड़ता है, काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है। अब मान लीजिए मुझे यहाँ पे पूरा डाटा निकालना है, आइटम नेम भी निकालना है, सेल वन सेल टू सारा कुछ यहाँ पे निकालना है, ठीक है। तो यहाँ पे ये हेडर्स मैंने गलत टाइप कर दी हैं, कंट्रोल सी से कॉपी करके यहाँ पे मैंने पेस्ट कर दिया, कंट्रोल we, ठीक है। तो यहाँ पे आ, हम xlookup से सारा डाटा एक ही बार में कैसे निकालेंगे, देखिए, equal XLOOKUP bracket open, lookup value ये होगी, कॉमा, उसके बाद लुकअप एरे, ये जो आईडी है ये कहाँ पे चेक करनी है, ये यहाँ पे चेक करनी है, ठीक है, कॉमा लगा दिया। अब कह रहा है रिटर्न एरे, आपको निकालना क्या है, तो हमें ये सीरीज से हमारे तीन कॉलम है, इन तीनों कॉलम का डाटा हमें निकालना है। तो बस आपने ये पूरा डाटा सेलेक्ट कर देना है क्योंकि हमें तीनों कॉलम्स का रिजल्ट चाहिए। बस ब्रैकेट बंद कर दीजिए और एंटर प्रेस कर दीजिए, तो यहाँ पे मैजिक हो गया। देखिए एक सौ एक का पूरा डाटा निकल के आ गया। आईडी मैं चेंज करूंगा एक सौ चार, एंटर प्रेस करूंगा तो एक सौ चार का डाटा आप देख लीजिए, printer thirty two twelve, printer thirty two twelve, है ना, बहुत आसान।
अगर यहाँ पे कोई ऐसी आईडी आप दोगे जो डाटा में नहीं है तो एरर आएगा एन ए, बट एरर उसी सेल में आएगा जिस सेल में फॉर्मूला लगा होगा। अगर मैं इसको हटाना चाहूँ एरर को तो यहाँ पे एक चौथा पैरामीटर हम ऐड कर देंगे, कॉमा लगा के डबल कोट्स के अंदर मान लीजिए not found, not found, double quotes बंद, ब्रैकेट बंद, एंटर। तो इस केस में यहाँ पे not found message आपको मिलेगा। अगर मैं आईडी चेंज करता हूँ वन जीरो वन, आप यहाँ पे ड्रॉप डाउन लिस्ट भी बना सकते हो, नो प्रॉब्लम, ठीक है। तो यहाँ पे रिजल्ट आ गया। अब यहाँ पे एक समझने वाली बात यह है, अगर आप इस सेल पे क्लिक करते हो, डिलीट की दबाते हो कीबोर्ड से, मैं डिलीट की दबा रहा हूँ, यहाँ से ये डाटा डिलीट नहीं होगा, ठीक है, यहाँ से भी ये डिलीट नहीं होगा। अगर आपको केवल इन दोनों का डाटा चाहिए, इसका अब नहीं चाहिए, तो आपको ये फॉर्मूला फिर से लगाना होगा, फॉर्मूले में एडिट करना होगा। आप यहाँ से डिलीट नहीं कर सकते, ठीक है ना। यहाँ से डिलीट करोगे, इसको डिलीट करोगे तो पूरा डाटा अपने आप डिलीट हो जाएगा, ठीक है ना। अगर आप केवल इतना आइटम नेम और सेल वन का डाटा चाहते हो तो आपको फॉर्मूला एडिट करना होगा, उसके अंदर जो रेंज देनी होगी, रिटर्न रहेगी, वो आपको दो कॉलम देने होंगे। तो इतना समझ में आ गया आपको, ठीक है। अब एक और मैजिक आप देखिए, यहाँ पे जो भी आइटम आईडी हम लिखे ना, उसकी टोटल सेल हमें यहाँ निकालनी है। अब सेल के दो कॉलम हैं, सेल वन सेल टू, दोनों को जोड़ के रिटर्न करना है। तो क्या xlookup ऐसा कर सकता है? जी हाँ, कर सकता है। देखिए equal X lookup bracket open, lookup value ये होगी, कॉमा लुकअप एरे, इसको कहाँ ढूंढना है, इसको यहाँ पे ढूंढना है, कॉमा। अब बात आ गई रिटर्न एरे की, तो दोनों को जोड़ के हमें रिटर्न कराना है। तो बस सिंपल है, सिलेक्ट करोगे, प्लस का साइन लगाओ, आप प्लस माइनस डिवाइड मल्टीप्लाई कुछ भी कर सकते हो। तो प्लस का साइन लगाया, साथ में ये वाला कॉलम हमने दे दिया। तो रिटर्न एरे में हमने दोनों को जोड़ दिया है, दो से ज़्यादा कॉलम भी हो सकते हैं, ठीक है। अब कॉमा लगाएंगे, बाकी के पैरामीटर्स ऑप्शनल हैं, आप देना चाहो तो दे सकते हो, ठीक है, मैं अभी नहीं दे रहा हूँ। ब्रैकेट बंद करके एंटर प्रेस करूंगा तो यहाँ पे देखिए काम हो गया। एक सौ एक जो आईडी उसकी टोटल सेल पैंतालीस, एक सौ एक I D total sale पैंतालीस, बाईस प्लस तेईस। अगर मैं यहाँ पे आईडी चेंज करता हूँ एक सौ चार, एंटर प्रेस किया तो यहाँ पे चौवालीस, एक सौ चार का डाटा आप देखिए बत्तीस प्लस बारह तो कितना हो गया चौवालीस। तो इस तरह से दोस्तों xlookup आसानी से आपको मल्टीपल कॉलम्स को जोड़ के, डिवाइड करके, माइनस मल्टीप्लाई करके भी दे सकता है। चलते हैं अगले एग्जाम्पल पे। यहाँ पे हम समझेंगे मैच मोड का फंडा है क्या। बाय डिफॉल्ट xlookup क्या करता है, एग्जैक्ट मैच हमें देता है। एग्जैक्ट मैच का फंडा क्या होगा, मैं यहाँ पे एक फॉर्मूला लगाता हूँ, equal X lookup bracket open, ठीक है। यहाँ पे लुकअप वैल्यू ये हो जाएगी, कॉमा लुकअप अरे इसको यहाँ पे ढूंढना है, कॉमा तीनों का डाटा निकाल देते हैं, तो इन तीनों को कर दिया मैंने सिलेक्ट, ठीक है। ब्रैकेट बंद करके एंटर प्रेस करूंगा तो यहाँ पे one two three I D होगी तो उसका डाटा आ जाएगा। वन टू थ्री यहाँ पे नहीं है, देखिए वन ट्वेंटी थ्री I D यहाँ पे नहीं है, तो यहाँ पे एरर आ गया क्योंकि by default X lookup exact match के लिए काम करता है। एग्जैक्ट मैच का मतलब जो लुकअप वैल्यू दी है ना बिल्कुल वही सेम टू सेम होगी तो ही डाटा आपका दिखाएगा, अदरवाइज नहीं दिखाएगा। तो यहाँ पे मैच मोड के तीन ऑप्शन आपको मैं सिखाने वाला हूँ। मैं लास्ट की ब्रैकेट हटाता हूँ ताकि पैरामीटर्स दिखाई दें, फॉर्मूला में हम एडिट कर पाएँ। कॉमा लगा देते हैं, तो यहाँ पे हम पहुँच गए कहाँ पे, if not found, मतलब आप मैसेज दे सकते हो, ये ऑप्शनल है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे मैसेज अभी नहीं दे रहा हूँ, मैं इस पैरामीटर को स्किप कर रहा हूँ, कॉमा लगा के हम इसको स्किप कर सकते हैं। आगे हम पहुँच गए मैच मोड पे, जीरो यहाँ पे लिखोगे तो इसका मतलब एग्जैक्ट मैच, ठीक है। तो वो तो xlookup बाय डिफॉल्ट काम करता है। मैं यहाँ पे माइनस वन टाइप करूंगा, इसका मतलब ये होगा कि जो भी आईडी यहाँ पे लिखी है अगर वो आईडी है तो उसका डाटा दिखाएगा, अगर वो आईडी नहीं है तो उससे कम वाली जो आईडी होगी उसका डाटा दिखाएगा। अगर मैं यहाँ पे माइनस वन की जगह वन टाइप करूंगा तो ये क्या करेगा, अगर आईडी है तो उसका डाटा दिखाएगा, नहीं है तो उससे बड़ी जो आईडी होगी उसका डाटा दिखाएगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे आपकी जो लुकअप वैल्यू है, चाहे कोई डेट हो या कोई नंबर हो, काम ही ऐसे करेगा, ठीक है ना। तो मैंने यहाँ पे दिया माइनस वन, मैं दिखाता हूँ आपको लगा के माइनस वन। बाकी मैंने इसको बंद कर दिया, लास्ट वाला पैरामीटर अभी हम नहीं दे रहे हैं, ब्रैकेट बंद करके एंटर में प्रेस करूंगा तो यहाँ पे देखिए अब ये वन ट्वेंटी थ्री आईडी का डाटा दिखा रहा है। तो वन ट्वेंटी थ्री तो यहाँ पे है ही नहीं, है ना। तो यहाँ पे वन ट्वेंटी थ्री नहीं है, बट वन ट्वेंटी थ्री से पहली जो आईडी है उसके नियरेस्ट जो कम आईडी है वो वन ट्वेंटी है, है ना। वह एक सौ तेईस से जो छोटा नंबर यहाँ पे है एक सौ बीस ही तो है, तो इसका डाटा ये दिखा रहा है, आप देख लीजिए इसका डाटा दिखा रहा है। अगर मैं यहाँ पे वन ट्वेंटी टू कर देता हूँ, एंटर प्रेस करूंगा तो अब ये जो डाटा दिखाएगा वन ट्वेंटी टू का दिखाएगा। समझ में आ गया ना। तो एक सौ तेईस आईडी हमने यहाँ पे दी है, बट हमारा जो मैच मोड है वो माइनस वन है। इसका मतलब अगर ये आईडी मिलती है तो इसका डाटा दिखाई, अगर ये आईडी नहीं है तो इससे कम जो आईडी है उसका डाटा दिखा दे। तो यहाँ पे इससे कम अभी एक सौ बाईस है, तो इसका ये पूरा डाटा दिखा रहा है, आप देख सकते हो मॉनिटर एक तीन दो हज़ार बीस और यहाँ पे ट्वेंटी थ्री। अभी ये डेट का फॉर्मेट यहाँ पे मुझे बदलना पड़ेगा, तो राइट क्लिक करके फॉर्मेट सेल पे हम जाएंगे, नंबर फॉर्मेट, और यहाँ डेट का फॉर्मेट लगा देंगे कोई भी। मान लीजिए मैंने ये सिंपल सा लगा दिया, ओके कर दिया, तो यहाँ पे ये देखिए डेट भी वही है बिल्कुल एक तीन बीस, ठीक है ना। अब अगर मैं यहाँ पे फॉर्मूला में एडिट करता हूँ और यहाँ पे माइनस की जगह वन करता हूँ मैच मोड में, तो क्या होगा, अगर आईडी मौजूद है तो उसका डाटा दिखाएगा, नहीं है तो उससे बड़ी जो आईडी होगी उसका डाटा दिखाएगा। तो अभी मैंने यहाँ पे वन दिया है, एंटर प्रेस कर दिया, तो एक सौ तेईस आईडी तो यहाँ पे है ही नहीं, ठीक है। तो एक सौ तेईस नहीं है, एक सौ तेईस से बड़ी आईडी यहाँ पे क्या है, सीधा एक सौ चालीस है। तो ये एक सौ चालीस का डाटा दिखा रहा है, देखिए एक सौ चालीस का डाटा दिखा रहा है। समझ में आ गया ना। अगर मैं यहाँ पे मान लीजिए यहाँ पे मैं टाइप कर देता हूँ वन ट्वेंटी फोर, ठीक है, तो अब क्या होगा, एक सौ तेईस आईडी यहाँ पे नहीं है, बट एक सौ तेईस से बड़ी जो आईडी है वो एक सौ चौबीस है, तो यहाँ पे एक सौ चौबीस का डाटा आ गया। समझ में आ गया होगा मैच मोड का फंडा दोस्तों, ठीक है ना। चलते हैं अगले एग्जाम्पल पे। यहाँ पे हम समझेंगे सर्च मोड। अब vlookup क्या करता है, आप जो भी आईडी देते हो, मान लीजिए आपकी कोई आईडी बार बार रिपीट है और आप आईडी से डाटा सर्च कर रहे हो, तो vlookup क्या करेगा, ऊपर से शुरू करेगा और जैसे ही आईडी मिल जाएगी तो उसका डाटा निकाल के दे देगा, ठीक है। अब vlookup नीचे से डाटा नहीं सर्च कर सकता, ऊपर से ही करता है, है ना। बट xlookup ऊपर से नीचे, नीचे से ऊपर, दोनों तरफ जा सकता है। आप देखिए यहाँ पे equal X lookup bracket open, मुझे क्या करना है, डेट वाइज सेल निकालनी है। जो भी डेट मैं यहाँ लिखूँ ना उसकी सेल निकालनी है, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे xlookup लगाया, लुकअप वैल्यू ये डेट हो जाएगी जो हम यहाँ पे देंगे, कॉमा लुकअप एरे, ये डेट कहाँ पे चेक करानी है, ये इस कॉलम में चेक करानी है, कॉमा लगा देंगे। उसके बाद रिटर्न एरे, आपको निकालना क्या है, आपको सेल निकालनी है, कॉमा लगा देंगे। उसके बाद बाकी के पैरामीटर्स आप चाहो तो दे सकते हो, if not found मैंने इसको स्किप कर दिया, मैच मोड इसको भी मैंने स्किप कर दिया। अब बात आ गई सर्च मोड की, ठीक है ना। यहाँ पे सर्च मोड पे हम पहुंच गए। अब मैं यहाँ पे देता हूँ, मान लीजिए यहाँ पे दो ऑप्शन आपको देने होंगे, वन और माइनस वन। मैंने यहाँ पे टाइप किया माइनस वन, ठीक है, माइनस वन मैंने सर्च मोड में दिया है, ब्रैकेट बंद कर दी, एंटर प्रेस किया, तो आप देखिए ये कौन सी आ, डेट का डाटा आपको दिखा रहा है, ऊपर से दिखा रहा है नीचे से दिखा रहा है। एक एक दो हज़ार बीस हमने यहाँ पे दिया है और यहाँ पे एक एक आ, मैं फॉर्मेट चेंज कर लेता हूँ ताकि आपको प्रॉब्लम ना हो, नंबर फॉर्मेट, और यहाँ मैंने कस्टम पे जाके फॉर्मेट सेलेक्ट करना है, तो ये फॉर्मेट मैंने कर लिया सेलेक्ट, ओके कर दिया, तो यहाँ फॉर्मेट चेंज हो गया। अब आप देख सकते हो, ठीक है, एक जैन दो हज़ार बीस यहाँ पे रिपीट है डेट, एक जैन दो हज़ार बीस यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी है। अब आप देखिए डेटा कहाँ से दिखा रहा है, ठीक है। मैंने सर्च मोड दिया है माइनस वन, इसका मतलब नीचे से ये डाटा दिखा रहा है। नीचे से इसने चेक करना शुरू किया, एक जैन दो हज़ार बीस कहाँ पे, ये रहा, तो इसका डाटा दिखाया सेल थर्टी टू, है ना। अगर मैं इसको एडिट करता हूँ और माइनस वन की जगह मैं वन कर देता हूँ सर्च मोड, इसका मतलब नॉर्मल ऊपर से ही चलना है, बाय डिफॉल्ट जो होता है, है ना। तो अब ये ऊपर से डाटा सर्च करेगा। डेट आप देखिए एक जन दो हज़ार बीस, तो इसकी जो सेल है वो ट्वेंटी टू है। समझ में आ गया ना। तो इस तरह से सर्च मोड काम करेगा। अगर आपको नीचे से डाटा सर्च करना है तो माइनस वन टाइप करो, ऊपर से करना है तो ज़रूरत नहीं है, बाय डिफॉल्ट ऊपर से ही करना है, आ, करता है xlookup. बाकी आप यहाँ पे लिखना चाहो तो लिख सकते हो वन, समझ में आ गया? तो ये था complete X lookup with parameters, सारे पैरामीटर्स मैंने डिटेल में एक्सप्लेन कर दिए। ठीक है दोस्तों, उम्मीद करता हूँ इतना सब कुछ आपको समझ में आ गया होगा। और मैंने कंप्लीट पावर पॉइंट का एक ट्यूटोरियल पब्लिश किया था ढाई घंटे का, उसमें मैंने पावर पॉइंट को ना बिल्कुल डिटेल में एक्सप्लेन किया, बेसिक टू एडवांस। बस एक वीडियो आपको पावर पॉइंट में एक्सपर्ट बना देगा दोस्तों, लिंक आई बटन पे दे रखा है, जाके देख लीजिए। ठीक है, चलते हैं अगले एग्जाम्पल पे। यहाँ पे हमें X lookup versus H lookup. अब आपको ये तो पता चल गया कि xlookup vlookup का काम करता है, बट एच लुकअप का काम भी यही xlookup कर देता है। कैसे, देखिए यहाँ पे मैं एक काम करता हूँ, मैं आ, ये जो हेडिंग्स हैं इनको लुकअप वैल्यू में दूंगा और कोई एक आईडी फिक्स कर लेते हैं, एक सौ चालीस आईडी, इसका डाटा हमें निकालना है। ठीक है, तो इक्वल एच लुकअप तो सबको आता होगा ना, एच लुकअप आता है तो सिंपल इसको लगाना है, equal X lookup bracket open, lookup value क्या होगी, ये होगी हमारी सेल, कॉमा, इसको ढूंढना कहाँ पे है, इसको इस कॉलम में ढूंढना है, सॉरी इस रो में ढूंढना है। ठीक है, कॉमा, उसके बाद रिटर्न एरे, आपको निकालना क्या है, एक सौ चालीस आईडी का डाटा निकालना है, तो यहाँ हम कर देंगे सिलेक्ट, बस ब्रैकेट बंद कर देंगे, एंटर प्रेस कर देंगे, तो देखिए एक सौ चालीस आईडी की जो सेल है ना वो कितनी है, ट्वेल्व। तो आप देखिए एक सौ चालीस आईडी यहाँ पे है और सेल कितनी है, ट्वेल्व। अगर मैं यहाँ पे सेल की जगह कोई और देता हूँ, मान लीजिए डेट, डेट यहाँ पे दे देता हूँ, डेट, एंटर प्रेस करूंगा तो यहाँ पे डेट के लिए सीरियल नंबर आ गया है, मुझे इसको फॉर्मेट बदल के डेट के फॉर्मेट में लाना होगा। अगर मैं यहाँ पे देता हूँ आइटम नेम, एंटर प्रेस करता हूँ तो यहाँ पे आइटम नेम आ गया प्रिंटर। आप देखिए इसने चेक किया आइटम नेम कहाँ पे है, ये रहा आइटम नेम, एक सौ चालीस आईडी वाली रो पे जाना है तो प्रिंटर निकाल के आपको दे दिया। तो ये एच लुकअप का काम भी कर देता है, ठीक है ना। अगले एग्जाम्पल पे आप देखिए, यहाँ पे हमें लगाना है two way lookup. Now what is two way lookup? Two way lookup का मतलब ये होगा कि यहाँ से भी लुकअप करे और यहाँ से भी लुकअप करे, तो वो होगा टू वे लुकअप। तो ये कैसे लगाएंगे आप देखिए, यहाँ पे हमें आईडी देनी है और यहाँ पे मंथ नेम देना है, फिर उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे हमें रिजल्ट निकालना है। तो वो हो जाएगा टू वे लुकअप, जो दोनों तरफ देखेगा, इधर भी और इधर भी, फिर जो बीच में सेल मैच करेगा उसका डाटा निकाल के देगा। इसके लिए हम ऑफसेट फॉर्मूला भी यूज करते हैं कई बार, है ना, बट ये xlookup से आसानी से हो जाएगा। देखिए equal X lookup bracket open, पहले हम क्या करेंगे, इस आईडी का पूरा डाटा निकाल लेते हैं, ठीक है, एक सौ एक आईडी का। तो लुकअप वैल्यू ये हो जाएगी, कॉमा लगा के उसके बाद लुकअप अरे, तो हम यहाँ पे इसको चेक करेंगे, कॉमा लगा के उसके बाद यहाँ रिटर्न एरे में ये चारों कॉलम दे देंगे, बस एंटर प्रेस कर देंगे तो यहाँ पे एक सौ एक आईडी का पूरा डाटा निकल के आ गया। ठीक है, अब यहाँ डबल क्लिक करके इस फॉर्मूला को कॉपी कर लेंगे, कंट्रोल सी, और यहाँ से इसको रिमूव कर देंगे। ठीक है, दूसरा फॉर्मूला यहाँ पे हम लगाएंगे equal X lookup bracket open. अब इसमें लुकअप वैल्यू हम ये देंगे, ठीक है, कॉमा लगा के। ये कहाँ चेक करनी है आपको, ये यहाँ पे चेक करनी है, यहाँ से लेके यहाँ तक। ठीक है, कॉमा लगाएंगे। अब रिटर्न एरे, रिटर्न एरे, तो अभी xlookup जो हम लगा रहे हैं वो क्या करेगा, इस सेल से मंथ नेम उठाएगा एज ए लुकअप वैल्यू, फिर उसको यहाँ पे चेक करेगा, अगर वो मिल जाए तो नीचे से कौन सी रो की वैल्यू दिखानी है, तो कौन सी रो की वैल्यू दिखानी है वो हमें आईडी मैच करानी है, और आईडी मैच कराने के लिए हमने फॉर्मूला जो पहले लगाया था xlookup का उसको हम पेस्ट कर देंगे, कंट्रोल we. ठीक है, एक और ब्रैकेट यहाँ पे हम बंद कर देंगे और एंटर प्रेस कर देंगे, तो यहाँ पे काम हो गया। आप देखिए फैब के अंदर एक सौ एक आईडी का जो रिजल्ट है वो छिहत्तर हज़ार, फैब के अंदर एक सौ एक आईडी का ये रहा। अगर मैं यहाँ चेंज करता हूँ, मान लीजिए मैंने मार्च लिखा, M A R, enter press किया, तो मार्च में एक सौ एक आईडी का जो डाटा है वो तेईस हज़ार है। अगर मैं आईडी चेंज करता हूँ, वन ज़ीरो फाइव मैंने लिखा, एंटर प्रेस कर दिया, तो तेईस हज़ार पाँच सौ। मार्च के अंदर एक सौ पाँच आईडी का जो डाटा है तेईस हज़ार पाँच सौ। तो ये हो गया टू वे लुकअप दोस्तों, समझ में आ गया होगा, है ना। थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है ये वाला, बट समझ में आ गया होगा। पहला लुकअप फॉर्मूला क्या करेगा, यहाँ से लुकअप वैल्यू उठाएगा, मंथ नेम यहाँ पे चेक करेगा, फिर रिटर्न एरे के अंदर हमने जो दूसरा फॉर्मूला था xlookup वाला उसको पेस्ट किया है। दूसरा लुकअप फॉर्मूला क्या कर रहा है, इस सेल से इस आईडी को उठाएगा, यहाँ पे चेक करेगा और फिर उसके अकॉर्डिंगली वर्क करेगा। तो ये समझ में आ गया होगा, आसान है। ठीक है, अगले एग्जाम्पल हम चलते हैं। तो यहाँ पे अगला एग्जाम्पल है मल्टीपल लुकअप वैल्यूज आप कैसे दे सकते हो xlookup में। vlookup में तो हमें जुगाड़ करना पड़ता है, एक अलग से कॉलम लेना पड़ता है, हेल्पर कॉलम, फिर वहाँ पे हमें कॉलम्स को जोड़ना पड़ता है, कॉन्कैटिनेट करना पड़ता है कोई साइन वगैरह लगा के, है ना, कॉन्कैटिनेट फॉर्मूला से, तो काफ़ी लंबा हो जाता है। बट यहाँ पे ये बहुत आसान है xlookup से अगर आप करते हो तो। मैं कस्टमर आईडी और नेम से डाटा निकालना चाहता हूँ, कस्टमर आईडी और नेम, दो लुकअप वैल्यू मैं दूंगा, सेल मुझे निकालनी है, तो कैसे लगाएंगे xlookup. मैं यहाँ से ना थोड़ा इसको इधर कर लेता हूँ ताकि फॉर्मूला आपको पूरा दिखे। ठीक है, equal X lookup bracket open, lookup value क्या होगी अब, तो यहाँ पे हम दो लुकअप वैल्यू देना चाहते हैं, तो पहले हम इस पर क्लिक करेंगे, एंड का साइन लगा के फिर इस पर क्लिक कर देंगे। इसी तरह अगर आपकी दो से ज़्यादा लुकअप वैल्यूज हैं तो एंड का साइन लगा के उनको सभी को जोड़ देंगे, कॉमा लगाएंगे। अब कह रहा है लुकअप एरे, तो पहली जो लुकअप वैल्यू है वो आपको कहाँ चेक करनी है, वो आपको यहाँ चेक करनी है कस्टमर आईडी में, ठीक है। दूसरी नेम में चेक करनी है तो एंड का साइन आप लगाइए और फिर आप यहाँ इस तरह से ये रेंज दे दीजिए, ठीक है। इसी तरह आप और भी मल्टीपल लुकअप वैल्यूज दे सकते हो, दो से ज़्यादा। कॉमा लगा दिया, उसके बाद रिटर्न एरे। तो आपको चाहिए क्या, सेल निकालनी है तो सेल पे हम कर देंगे इस तरह से सिलेक्शन, ब्रैकेट बंद करके एंटर प्रेस कर देंगे। बाकी के पैरामीटर्स आप लगाना चाहो तो लगा सकते हो, मैंने सारे आपको बता दिए, अभी मैं नहीं लगा रहा हूँ। ब्रैकेट बंद करके एंटर प्रेस करूंगा तो यहाँ पे देखिए हंड्रेड जो आईडी है और नेम ए है उसका डाटा निकल के आ गया, ठीक है। हंड्रेड आईडी, नेम ए तेईस हज़ार, और इसके अलावा नीचे भी हंड्रेड है और यहाँ पे नेम बी है, तो इस वजह से ये डाटा नहीं आया है। ऊपर से नीचे सर्च करना है, नीचे से ऊपर करना है तो सर्च मोड आप सेट कर सकते हो, मैच मोड आप सेट कर सकते हो, एग्जैक्ट मैच करना है या आपको कम या ज़्यादा करना है तो वो सारी चीज़ें आप सेट कर सकते हो। तो इस तरह से मल्टीपल लुकअप वैल्यूज़ भी आप xlookup फॉर्मूले में दे सकते हो। दोस्तों उम्मीद करता हूँ xlookup का ये पूरा ट्यूटोरियल आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो लाइक शेयर कमेंट करते जरूर जाना ताकि सबको ये अच्छी जानकारी मिल पाए और सब अपने ऑफिस में स्मार्ट वर्क कर पाए दोस्तों, ठीक है। मिलता हूँ अगले वीडियो में। Thank you दोस्तों, have a nice day, जय हिंद, वंदे मातरम, टेक केयर।